मित्रो अगर आपके पास में कोई fire extinguisher है या जब भी आप कोई fire extinguisher देखते हैं या आप अगर कोई नया fire extinguisher खरीदना चाहते हैं तब यह प्रशना जरूर आपको पढ़ता है एक छोटा सा fire extinguisher कितनी बड़ी आपको बजा सकता है तो मित्रो आपको बता दू इसका जवाब उस fire extinguisher की रेटिंग में चुपा होता है fire extinguisher की रेटिंग कोई भी extinguisher इतनी बड़ी और कौझ से परकार की आपको बजा सकता है इसकी जानकारी देता है जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे है इस fire extinguisher की रेटिंग लंबर और alphabete में लिखी गई है इसमें लंबर यह extinguisher किस आकार की आग को बुजा सकता है, यह दिखाता है, और alphabet यह extinguisher उस आकार की कौन से प्रकार की, मतलब कौन से टाइप की आग को बुजा सकता है, यह दिखाता है, इस fire extinguisher को 2A, 34B rating दी गई है, तो चलिए समझते हैं, fire extinguisher की class A rating क्या होती है, किसी भी fire extinguisher की 1A rating 1.25 water gallon के equivalent होती है इस fire extinguisher की rating 2A है इसका मतलब यह fire extinguisher 2 gallon यानि की 9.5 liter पानी से जितनी बड़ी आग बुझ सकती है उस आग को बुझाने में समरता है तो 9.5 liter से कितनी बड़ी आग बुझ सकती है तो fire pay standard 15683 किसी भी fire extinguisher को 2A rating तबी देता है जब वो fire extinguisher 39 mm2 जाड़ी और 635 mm लंबी ऐसी 112 लकडियों से बनी क्रीब में लगी आग को बुझा सकता है इसका मतलब fire extinguisher की जितनी बड़ी class A rating वो fire extinguisher उतनी बड़ी class A यानी की लकड़ा, टेपर और प्लास्टिक में लगी आग को बुझाने में सक्षम होता है अगर किसी fire extinguisher के rating 6A है इसका मतलब वो fire extinguisher 39 mm2 जाड़ी और 925 mm लंबी ऐसी 230 मतलब 230 लकडियों से बनी क्रीब में लगी आग को बुझा सकता है तो चलिए अब हम fire extinguisher की class B rating को समझते हैं extinguisher की 1B class rating का मतलब होता है वो extinguisher 1 square feet जितनी बड़ी आग को बुझा सकता है और ऐसा माना जाता है कि 1 liter N हेप्टिन में लगी आग 1 square feet जितनी बड़ी होती है अगर किसी fire extinguisher का rating 34B है इसका मतलब वो extinguisher 34 square feet जितनी बड़ी या आप बोल सकते हैं कि 34 liter N हेप्टिन में लगी आपको बुझा सकता है या class B product यह नि कि petrol diesel में लगी आपको बुझा सकता है अगर किसी fire extinguisher का rating 233B होता है इसका मतलब वो fire extinguisher 233 square feet जितनी बड़ी या 233 liter petrol diesel या केरोशिम में लगी आपको बुझाने में समर्थ है मित्रों भारत में किसी भी extinguisher को class C rating नहीं दी जाती है माना जाता है कि extinguisher की class C rating उसकी class B rating के बरावर होती है विदेशों में gas fire और electrical fire को class C fire माना जाता है इसलिए वहाँ पे class C fire extinguisher electrical conductivity के लिए tested होते है और उन्हें कोई class C rating नहीं दी जाती है तो मित्रों इस वीडियो में बसितना ही फिर मिलते अगली वीडियो में नमस्कार